Hi, this is Ashwani and welcome back to another video. अगर मैं web development कर रहा हूं और मुझे ये डाउट्स आ रहे हैं कि मैं कितना पढ़ूं, कौन सी स्किल कितनी पढ़नी चाहिए, कौन सा प्रोजेक्ट बनाना चाहिए, मेरे लिए कौन सा प्रोजेक्ट सही रहेगा, मेरे फाइनल ईयर में, मेरी जॉब में कौन सा प्रोजेक्ट हेल्प करेगा, कौन से रिसोर्सेज से पढ़ूं, कौन से course से पढ़ूं, बहुत सारी अगर कंफ्यूजन है अगर web development करने का सोच रहे हो या फिर कर रहे हो, तो इस वीडियो के बाद ये सारी चीजें एंड हो जाएंगी। I promise इस वीडियो में आपको दो चीजें बताऊंगा कि कौन सी चीज आपको करनी चाहिए, कौन सी चीज आपको नहीं करनी चाहिए। अगर इस वीडियो के बाद अगर कोई भी कंफ्यूजन रह जाए तो मुझसे कहना, ओके। लेकिन हम बात करते हैं कि ये कंफ्यूजन मुझे हो क्यों रही है। देखो, web development में बहुत सारी स्किल्स होती हैं और कौन सी स्किल किस मात्रा में करनी है इसका एक बहुत ही प्रिसीजन है कि मुझे चीजें करनी किस डायरेक्शन में है और कितनी करनी है। तो देखो, कुछ चीजें बस अपने दिमाग में रखना web development को करते हुए। रिसोर्सेज में आपको ऑलरेडी दे चुका हूं, अब करनी कैसे है और क्या-क्या चीजें मुझे अपने दिमाग में रखनी है। पहली चीज, जब भी आप कोई भी चीज कर रहे होगे तो बेसिक से स्टार्ट करोगे, html, css, javascript। अब आपको लगेगा कि html आपने पढ़ ली है, css आपने पढ़ ली है, javascript पढ़ ली है, let's move to some other technology, मतलब फ्रेमवर्क्स पे मूव करते हैं, बूटस्ट्रैप सीखते हैं या फिर react js सीखते हैं, क्योंकि हमें एक्सप्रेस js, node js और मोंगो भी तो सीखना है, बहुत सारी चीजें हैं। लेकिन ऐसी बात नहीं है, आप जब तक आपके फाउंडेशंस, आपके बेसिक मजबूत नहीं होंगे, आप जब वो फ्रेमवर्क कर रहे होगे मजा नहीं आएगा। ऐसा लगेगा code कहीं से कॉपी पेस्ट कर रहे हो या फिर देख रहे हो, अंडरस्टैंडिंग नहीं बन पाएगी। तो इन सारी चीजों को मुझे ऐसे करना है, मेनली javascript ऐसे कर देनी है कि अगर आपसे मैं कोई भी चीज पूछूं एक इंटरव्यू में javascript के और आप मुझे एक झटके में बता पाओ। समझ में आ रहा है? क्योंकि सारे जितने भी फ्रेमवर्क्स आप करोगे वो javascript पे ही बिल्ड है, मर्न के या फिर मेन के। समझ में आ रहा है? अब बात आती है कि अगर मैंने एक बार अपने बेसिक स्ट्रॉन्ग कर लिए, भैया मेरे को html, css, javascript बहुत परफेक्टली आ गई, तब मैं मूव कर सकता हूँ? हाँ, कर सकते हो। अब यहां से रिसोर्सेज की बारी आ जाती है। अगर आप कोई course फॉलो कर रहे होगे तो वो सर्कुलम स्टेप बाय स्टेप चल रहा होगा और वो भी कुछ कह रहे होंगे कि आपको MDN फॉलो करना है, आपको W3 फॉलो करना है, आपको कोई और वेबसाइट फॉलो करनी है। तो देखो, दो वेबसाइट जो मैं आपको बता रहा हूँ जो बहुत ही बिगिनर फ्रेंडली है और वहां जाके आप अपना code भी टेस्ट कर सकते हो, जैसे कि आपका MDN हो गया एंड W3 school. ये वेबसाइट मैं क्यों रिकमेंडेड कर रहा हूँ? जनरली मैं जो रिकमेंडेड करता हूँ वो है डॉक्यूमेंटेशन, उससे बेहतर आपको कोई नहीं पढ़ा सकता। देखो, दुनिया की जितनी भी बुक लिखी जा रही है या फिर जितनी भी वेबसाइट बन रही है वो सिर्फ डॉक्यूमेंटेशन से बन रही है। तो आप डॉक्यूमेंटेशन में अगर अभी नहीं इंटरेस्ट आ रहा है तो ये दो वेबसाइट पढ़ो। क्यों? क्योंकि अगर आज आपका डॉक्यूमेंटेशन चेंज होता है, मतलब कुछ भी अगर अगली रिलीज में, मतलब अगर कोई स्किल आप सीख रहे हो उसमें कोई चेंजेस हो रहे हैं, तो डॉक्यूमेंटेशन, ये दो वेबसाइट ऐसी हैं डॉक्यूमेंटेशन के आधार पे वो जल्दी से जल्दी अपडेट करेंगे। बात मेरी क्लियर है? अगर आपको ये सारी मिस्टेक्स नहीं करनी है जो भी हम डिस्कस कर रहे हैं और एक प्रॉपर एंड डिटेल्ड वे में full stack web development सीखना है, तो यहाँ पे आपकी हेल्प करेगा AlmaBetter का प्रोग्राम जो कि है certification course in full stack web development. ये 6 मंथ का पार्ट टाइम प्रोग्राम है विद लाइव ऑनलाइन क्लासेस। इस course की यूएसपी यही है कि सारी की सारी क्लासेस आपको लाइव मिलेंगी।
और रिकॉर्डेड लेक्चर्स का आपके पास एक्सेस रहेगा और स्टडी मटेरियल का लाइफ टाइम एक्सेस रहेगा। बात करें इनके इंस्ट्रक्टर्स की तो ऑलरेडी ग्लोबल टेक कंपनीज में काम कर रहे हैं या फिर काम कर चुके हैं, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट एंड गूगल। और इन्हीं इंस्ट्रक्टर्स से आपको वन टू वन गाइडेंस या फिर मेंटरशिप मिलेगी। लर्निंग के साथ साथ हर एक सेशन के एंड पे आपको क्विजेस मिलेंगे ताकि आपकी नॉलेज टेस्ट हो सके और हम बहुत सारे प्रोजेक्ट बना रहे होंगे ताकि आपको real time and better learning मिल सके। अब development के साथ साथ करियर गाइडेंस भी मिलेगी with live support for your queries, because AlmaBetter के पास उनकी डेडिकेटेड करियर सर्विस टीम है जो आपके प्लेसमेंट्स को सपोर्ट करती है। अगर हम प्लेसमेंट्स की बात करें तो AlmaBetter ऑलरेडी हेल्प कर चुका है 3000 से ज़्यादा students को to get their dream jobs in renowned company जैसे कि अमेजॉन, ऊबर, KPMG, Myntra. AlmaBetter के पास 700 प्लस हायरिंग पार्टनर्स हैं। अगर मैं बात करूं एवरेज प्लेसमेंट की तो वो 8 लाख है और हाईएस्ट प्लेसमेंट की तो वो 25 लाख है। अगर हम बात करें मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की तो इस course को लेने के लिए आपको कोई भी टेक एक्सपीरियंस या फिर coding स्किल्स की रिक्वायरमेंट नहीं है। ऐसे स्टूडेंट जिनके पास टेक या coding एक्सपीरियंस नहीं था वो ऑलरेडी एक टॉप कंपनीज में प्लेस्ड हैं AlmaBetter के थ्रू। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज अनदर वन कि AlmaBetter has recently recognised as emerging leaders in tech education by IAF and has been awarded the EduTech Leadership Award by World Education Congress. So don't miss out, join AlmaBetter for better tomorrow. Link description में आप जाके एक बार चेकआउट कर लेना। अब बात आती है मेरी कि मैं रेगुलरली प्रैक्टिस नहीं कर रहा हूँ। तीसरा पॉइंट, अगर मैंने HTML, CSS, javascript, react, मैंने फ्रंट एंड का पार्ट कंप्लीट कर लिया और मैं चाहता हूं कि चलो मैं अब थोड़ा बैक एंड पे चलता हूं, डीबी पे चलता हूं। तो देखो, अगर आप वो स्किल्स पे कंप्लीट कर रहे हो, लेट सपोज आपने javascript तक कर लिया, javascript कर लिया, अगर react सीख रहे हो और आप javascript की प्रैक्टिस तो आपने छोड़ दी, तो मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, क्योंकि जो आप छोड़ते जाओगे वो आप भूलते जाओगे। तो जितना जितना आप पढ़ते जा रहे हो उस पर या तो प्रोजेक्ट बनाते जाओ या उसको दोबारा से रिवाइज करते जाओ और छोटे छोटे प्रोग्राम बनाते जाओ। javascript का programming लैंग्वेज आप उसको रिवाइज करते जाओ, क्योंकि ये एक लैंग्वेज है जो आपकी जिंदगी भर आपके पूरे करियर में काम आने वाली है, इसको भूल नहीं सकते आप। तो बेस्ट तरीके से पढ़नी है, डेली प्रैक्टिस करनी है, टाइम जरूर निकालना है। वो चीज आप पढ़ रहे हो वो तो आप course के साथ साथ प्रैक्टिस करोगे, जो आप पढ़ चुके हो वो भी आप डेली प्रैक्टिस करोगे। एंड सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चौथा पॉइंट, अब आप जिस भी कम्युनिटी में पढ़ रहे होगे, लेट सपोज आपने कोई course ले रखा है या फिर कहीं फ्री से पढ़ रहे हो, तो कोई भी एक ग्रुप ज्वाइन कर लो, किसी की भी एक कम्युनिटी ज्वाइन कर लो। जैसे कि अगर आप हम डीएसए का फ्री course चला रहे हैं, अगर आप ज्वाइन करोगे तो there are lot of people. अब अब आप उनके साथ ज्वाइन करोगे तो बहुत से बच्चे उनमें से ऐसे हैं जो Group Study करना चाहते हैं, बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो साथ में डीएसए लगाना चाहते हैं, बहुत से ऐसे हैं वो साथ में web development करना चाहते हैं। अब जैसे ही आप साथ में बैठ के ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हो, आपके कंसेप्ट मजबूत होते जाते हैं।
समझ में आ रहा है इससे बात? अब चलते हैं अपने लास्ट पॉइंट पे, जो कि है फिफ्थ पॉइंट। अगर कोई भी course ले रखा है या फिर कोई भी कम्युनिटी ज्वाइन कर रखी है या फिर कोई आपसे कह रहा है, फ्री भी पढ़ा रहा है कि आपको ये क्लास ज्वाइन करनी है, आप पढ़ रहे हो, तो क्वेश्चन पूछने से कभी झिझको मत। कोई भी क्वेश्चन पूछने में बेइज्जती नहीं होती। अगर आप पे नहीं भी आएगा तो that's cool. जब मैं पढ़ाता हूँ मैं यही कहता हूँ कि आप आंसर दो, सिर्फ आंसर दो। मैं चाहता हूँ कि सिर्फ आप इनिशिएट लो। अब बात करते हैं थोड़ी डूज की बात, जो जो मुझे ध्यान में रखनी है, मुझे करनी है। अब मुझे क्या नहीं करना है। देखो, जब भी मैंने कहा आपसे बेसिक पढ़ना है, आपको ऐसा लगेगा कर लिया, मूव नहीं करना है, तो एक बहुत ही थिन लाइन है एक ओवर चीजों को करने में और मुझे जितनी आ रही है उसको करने में। तो ओवरवेल्म नहीं होना है किसी भी स्किल से। H T M L C S S आपको जिंदगी भर में नहीं आ पाएगी, ट्रस्ट मी, लेकिन उस लेवल की करनी है जितना मैंने बोला है। लेकिन इतना भी नहीं करना है कि सारा टाइम इसी पे लगा दिया, तीन चार महीने में H T M L C S S ही पढ़ रहा हूँ, javascript ही पढ़ रहा हूँ, मेरे को आगे भी तो चलना है ना। तो एक एक पूरी कोई स्किल में इतना स्टक होके नहीं रहना है। बात समझ में आ रही है? अब बात करते हैं कि मैं कोई भी क्लोन कर रहा हूँ, कॉपी पेस्ट की मैं बात कर रहा हूँ, मैं कोई भी एक code कॉपी प्लेन कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, मैं क्लोन कोई भी एप्लीकेशन बना रहा हूँ मैं यूट्यूब से। अब भैया ने एक बार बना दिया, मैंने लिख दिया, आ गया। मैं डेफिनेट सी बात बता रहा हूँ, अगर आप वहीं छोड़ दोगे एक बार क्लोन कॉपी पेस्ट करके, आपसे वो कंसेप्ट नहीं बनने है। आपको देख के खुशी तो होगी कि मेरी वेबसाइट चल रही है, लेकिन वो कंसेप्ट नहीं बने हैं। तो मैं क्या चाहता हूं कि एक बार तो आप कॉपी पेस्ट कर लो, कर लो, दोबारा से उसको फिर से बनाओ, लगभग ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट बना पाओगे, फिर आपको कंसेप्ट बिल्ड होगा, फिर से देखो कि आपने कहाँ गलती की है, फिर उसको दोबारा से बनाओ। तीन चार बार में आप 90% ऑफ एप्लीकेशन कंप्लीट कर लोगे, आई बेट यू. लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट I want कि आपके कंसेप्ट बिल्ड हो जाए, आपको पता चले कि चीजें चल कैसे रही हैं। अब लास्ट पॉइंट की हम बात करते हैं कि अगर कोई भी चीज आप बना रहे हो, कोई भी वेबसाइट बना रहे हो, कोई भी एक ऐप बना रहे हो, तो उसको रिस्पॉन्सिव बनाना मत भूलना, क्योंकि हो सकता है आप एक web development आज सीख रहे हो, आपके लैपटॉप में वो चीज बहुत बढ़िया दिख रही है, कल को मैं अगर इसको किसी और मोबाइल में खोलूंगा, कल को मैं किसी और मोबाइल में खोलूंगा और हर एक मोबाइल के पिक्सल्स एंड डेंसिटी और एक जो स्क्रीन साइज होता है वो अलग होता है, तो मेरी एप्लीकेशन मोबाइल से रिस्पॉन्सिव होनी चाहिए कि अगर मैं मोबाइल में खोल रहा हूँ, अगर मैंने स्क्रीन छोटी कर दी, अगर मैंने बड़ी कर दी, उस एप्लीकेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। तो रिस्पॉन्सिव होनी चाहिए मेरी डिजाइन। आई होप इस पूरी वीडियो से मैं आपकी कुछ हेल्प कर पाया हूँ। अगर कुछ भी सीखने के लिए मिला, अगर मुझसे कुछ पूछना है, कोई गाइडेंस चाहिए, तो टेलीग्राम लिंक ज्वाइन कर सकते हो। अगर फ्री डीएसए पढ़ना है आपको तो चल रहा है, हम ऑलरेडी बहुत सारे सेशंस कंप्लीट कर चुके हैं, डीएसए स्टार्ट हो चुका है, जावा हम बेसिक कंप्लीट कर चुके हैं। तो नीचे ग्रुप का लिंक है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, क्लास होने से पहले मैं अपडेट कर देता हूँ। और नीचे यूट्यूब चैनल का लिंक है जहाँ पे क्लास होती है, उसको भी सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.